हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? वेल, तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि आप लोग कुछ इस टाइप के एनिमल रेसिंग एनिमेशन या फिर Animal Crossing fountain जैसे यहाँ पे animation videos, cartoon videos कैसे क्रिएट कर सकते हो। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, कुछ इस टाइप के animation videos की मैं बात कर रहा हूँ। इस टाइप के एनिमेशन वगैरह को आप लोग काफ़ी ईजिली क्रिएट कर पाओगे और आप लोगों को बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी होगी और काफ़ी हद तक आप लोग कुछ इसी टाइप के एनिमेशन वगैरह क्रिएट कर पाओगे। अगर आप लोग बिल्कुल ही मेरी तरह एनिमेशन करना चाहते हो तो आप लोग को सेम वही स्टेप्स को फॉलो करना होगा जो मैंने इस वीडियो में बताया। चलिए यार, बिना ज़्यादा टाइम को वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं कैसे हम इस टाइप के एनिमेशन वीडियो को क्रिएट कर सकते हैं। चलिए।
तो सबसे पहले आप लोगों को क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को Sketchfab को ओपन करना है और उसके बाद में सर्च बार में टाइप करना है Tiger और सिंपली मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ। टाइप करने के बाद आप लोगों को सिंपली स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा नीचे, ज़्यादा नीचे स्क्रॉल करना होगा और यहाँ पे आप लोगों को रनिंग Tiger का सिंपली एक यहाँ पे थ्री मॉडल देखने को मिलेगा, एनिमेटेड थ्री मॉडल, और इसका भी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जितने भी यहाँ पे कैरेक्टर्स या फिर यहाँ पे एनिमल्स हैं उन सबका यहाँ पे आप लोग को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपली आप लोग को इसके एफ फाइल को डाउनलोड कर लेना है। फिर सर्च बार में यहाँ पे आप लोग को Gorilla टाइप करना है। टाइप करने के बाद में यहाँ पे आप लोगों को सिंपली स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को एक मॉडल देखने को मिलेगा Gorilla टेस्ट के नाम से। सिंपली आप लोगों को उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे थ्री मॉडल को लोड होने देना है। सिंपली देख सकते हो ये भी एनिमेटेड है। सिंपली आप लोग को यहाँ पे डाउनलोड थ्री मॉडल पे क्लिक करके सिंपली इस मॉडल को भी डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आप लोग को सिंपली सर्च बार में जाना है और यहाँ पे टाइप करना है यहाँ पे बियर और इसके बाद में भी आप लोग को यहाँ पे स्क्रॉल करना है। सिंपली आप लोग यहाँ पे डिस्क्रिप्शन से भी जा सकते हो। सिंपली आप लोग को यहाँ पे देखने को मिलेगा Polar Bear का यहाँ पे एक थ्री मॉडल और यहाँ पे सिंपली देख सकते हो ये भी एनिमेटेड है। सिंपली आप लोगों को जाना है डाउनलोड थ्री मॉडल में और उस पर क्लिक करके सिंपली एफ फाइल को डाउनलोड कर लेना। हालांकि ट्वेंटी सिक्स एम बी का है लेकिन फिर भी हो जाएगा हमारा काम। इसके बाद में दोबारा से आप लोग को सर्च बार में यहाँ पे टाइप करना है Leopard और सिंपली यहाँ पे मैं सर्च कर देता हूँ। थोड़ा बहुत यहाँ पे आप लोगों को स्क्रॉल करना पड़ेगा और उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पे एक थ्री मॉडल देखने को मिल जाएगा Leopard एनिमेटेड रन के नाम पे। और आप लोग यहाँ पे सिंपली अगर इस पर क्लिक करोगे तो आप लोग देखोगे कि ये भी एनिमेटेड यहाँ पे थ्री मॉडल है। सिंपली आप लोगों को इसको भी डाउनलोड कर लेना है और सिंपली बैक जाना है और यहाँ पे इस बंदे के अकाउंट पे जाना है और इसके अंदर जाकर यहाँ पे आप लोगों को राइनोसोरस या फिर Rhino का एनिमेटेड थ्री मॉडल आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। सिंपली यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एनिमेटेड है। और इसके बाद में आप लोग को डाउनलोड थ्री मॉडल में जाकर सिंपली इसके एफ फाइल को डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद में आप लोग को यहाँ पे माई फाइल को ओपन करना है। ओपन करने के बाद जितने भी आप लोगों ने फाइल्स डाउनलोड किए हैं उन सबको एक्सट्रैक्ट करना है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो सिंपली क्लिक करके आप लोग को एक्सट्रैक्ट पे क्लिक कर देना है। और इसी तरीके से आप लोग जितने भी फाइल्स वगैरह उन सबको सिंपली एक्सट्रैक्ट कर सकते हो कुछ इसी टाइप से। और सब कुछ एक्सट्रैक्ट करने के बाद आप लोग को सिंपली गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे आप लोग को सर्च बार में टाइप करना है ब्रिक्स टेक्सचर इमेजेस और सिंपली आप लोगों को जो भी इमेज आप लोगों को अच्छा लगे उस इमेज को आप लोग को सिंपली डाउनलोड कर लेना है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैं यहाँ पे वाइट जो भी वॉल इमेजेस है उन सब पे आ गया हूँ। तो सिंपली मैंने एक इमेज को डाउनलोड कर लिया। इसके बाद में आप लोगों को ग्रास टेक्सचर इमेज को सर्च करना है और इसके बाद में कोई सा भी एक ग्रास को, जो भी ग्रास का टेक्सचर है उसको आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। ये सब डाउनलोड करने के बाद आप सब कुछ डन हो चुका है। आप लोग को simply Prisma 3D application को ओपन करना है। ओपन करने के बाद सिंपली एक न्यू प्रोजेक्ट को क्रिएट करना है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैंने क्रिएट कर लिया।
इसके बाद में आप लोगों को सिंपली यहाँ पे एक प्लेन को क्रिएट करना है और इसके साइज़ को थोड़ा बहुत यहाँ पे बड़ा कर लेना है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे बड़ा कर लिया। इसके बाद में आप लोगों को सिंपली एक क्यूब को क्रिएट करना है और उसको एक बाउंड्री के साइज़ का आप लोगों को कर देना है और सिंपली उसको यहाँ पे आप लोगों को किनारे पे कर देना है और यहाँ पे कॉपी करके आप लोग सिंपली दो तरफ यहाँ पे कर सकते हो। फिर यहाँ पे एक थर्ड कॉपी बनानी है और उसको यहाँ पे उसके वाई यहाँ पे रोटेशन को 90 डिग्री कर देना है और इसके बाद में इसको भी यहाँ पे कुछ इस टाइप से बाउंड्री के टाइप से आप लोग को एडजस्ट करके सिंपली कर देना है चारों तरफ। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो काफ़ी अच्छा सा बन चुका है। इसके बाद में आप लोग को एक और क्यूब को क्रिएट करना है और उसके भी साइज़ वगैरह को सिंपली आप लोगों को कुछ इस टाइप से बना देना है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो। और सिंपली यहाँ पे आप लोगों को कुछ इस टाइप से बनाने के बाद इसको कॉपी करना है और यहाँ पे सिंपली उसको थोड़ा सा दूर कुछ इस टाइप से एडजस्ट कर देना है। और इसी टाइप से आप लोग सिंपली कॉपी करके यहाँ पे पांच लाइन्स को कुछ इस टाइप से क्रिएट कर सकते हो। इसके बाद में सिंपली एक स्फेयर को क्रिएट करना है और उसके साइज़ को यहाँ पे आप लोग अराउंड फाइव तक रख सकते हो। फाइव यहाँ पे आप लोग एक्स वाई जेड तीनों स्केल में आप लोग फाइव लिख दीजिए और यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक छोटा सा यहाँ पे स्फेयर क्रिएट हो चुका है और इसको भी सिंपली कुछ इस टाइप से एंड से थोड़ा बहुत यहाँ पे दूर यहाँ पे कुछ इस टाइप से आप लोग यहाँ पे प्लेस कर दीजिए और इसको भी कॉपी करके आप लोगों को पांचों लाइन्स या फिर पांचों क्यूब्स पे आप लोगों को कुछ इस टाइप से रख देना है। और यहाँ पे आप लोगों को सिंपली क्या करना है, जो भी ब्रिक्स वगैरह हैं या फिर जो भी हमारे लाइन्स वगैरह हैं उन सबको कलर करना स्टार्ट करना है। यहाँ पे आप लोग अलग अलग कलर्स कर सकते हो। टेक्सचर्स वगैरह हम बाद में ऐड करेंगे, पहले कि यहाँ पे आप लोगों को जो भी क्यूब्स वगैरह हैं उनके ऊपर आप लोग कलर्स वगैरह ऐड कर दीजिए। इसके बाद में स्फेयर्स वगैरह में बिल्कुल ही अलग अलग कलर्स यहाँ पे जो लाइंस का कलर है उससे अपोजिट कलर या फिर दूसरा कलर डिफरेंट कलर आप लोगों को कुछ इस टाइप से ऐड कर देना है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। इसके बाद में आप लोगों को यहाँ पे वॉल्स वगैरह पे टेक्सचर वगैरह ऐड करना है। जो भी टेक्सचर्स वगैरह हमने गूगल से डाउनलोड किए थे उनमें से वॉल्स का टेक्सचर आप लोगों को यहाँ पे आप लोग को सिंपली अप्लाई करना है, जो भी चारों बाउंड्रीज या फिर जो भी चारों क्यूब्स हैं। इसके बाद में जो यहाँ पे हमारा प्लेन है उसके ऊपर ग्रास टेक्सचर जो हमने गूगल से डाउनलोड किया था उसको अप्लाई करना है और उसके बाद देख सकते हो हमारा ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसके बाद में हमें क्या करना है, सिंपली यहाँ पे एक लाइट को क्रिएट करना होगा। तो सिंपली मैं यहाँ पे सिंपली बॉक्स पे क्लिक करके सिंपली लाइट को क्रिएट करता हूँ। इसके बाद में इस लाइट को आप लोगों को सिंपली सनलाइट में यहाँ पे शिफ्ट कर देना है उसके टाइप को और इसके बाद में यहाँ पे शेडोज़ में जाना है और उसको बिल्कुल ही फुल कर देना है, वन पे कर देना है। और इसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, सिंपली रोटेशन में जाना है और लाइट को थोड़ा सा यहाँ पे रोटेट कर देना है। इसके बाद में आप लोग देखोगे कि यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा शेडो और लाइट वगैरह यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। फिर यहाँ पे मैं एक सेकेंडरी लाइट सिंपली क्रिएट कर दे रहा हूँ। इसके बाद देख सकते हो सीन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे खतरनाक सा लुक दे रहा है। अब ये सब करने के बाद में आप लोगों को क्या करना है, सिंपली थ्री डॉट पे क्लिक करके थ्री डी इंपोर्ट में जाना है और किसी भी यहाँ पे एक एनिमल को आप लोग को सिंपली यहाँ पे उसके थ्री मॉडल को इंपोर्ट कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे एक Tiger के थ्री मॉडल को मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया है। सिंपली मैं इसके पोजीशन को यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे पीछे ले जाता हूँ लाइन के बिल्कुल स्टार्टिंग में। और इसके बाद में मैंने इसके एनिमेशन को देखा तो काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट था, तो मैंने इसके सभी पॉइंट्स वगैरह को सिंपली यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अगर आप लोगों को एनिमेशन को सिंपली कॉपी पेस्ट करना है तो उसके लिए आप लोगों को पॉइंट्स वगैरह सेलेक्ट करने पड़ेंगे। इसके बाद में आप लोग को क्या करना है, सिंपली जो भी फ्रेम्स वगैरह हैं उन सबको भी आप लोगों को सिलेक्ट करना है। इसके बाद में कॉपी पे क्लिक कर देना है। इसके बाद में सिंपली जो यहाँ पे यहाँ पे आप लोग के फ्रेम्स वगैरह एंड हो रहे हैं वहीं पे आप लोगों को फ्रेम को लाना है या फिर फ्रेम यहाँ पे जो फ्रेम पॉइंटर होता है हमारा उसको लाना है और सिंपली वहाँ पे पेस्ट कर देना है। देख सकते हो हमारे यहाँ पे की फ्रेम पेस्ट हो चुका है।
और इसी तरीके से आप लोग को दोबारा से यहाँ पे पेस्ट करते हुए जहाँ तक आप लोग की फ्रेम वगैरह को पेस्ट कर सकते हो वहाँ तक आप लोग को पेस्ट करना है। फॉर एग्जांपल देख सकते हो मैंने 170 फ्रेम तक मैंने की फ्रेम वगैरह को पेस्ट किया है। सिंपली आप लोग को यहाँ पे एनिमल के बॉडी पे क्लिक करके इसके बाद में आप लोग को सिंपली इसके ऊपर टेक्सचर्स वगैरह अप्लाई करना होगा। सिंपली टेक्सचर फाइल में आप लोग को इसका टेक्सचर मिल जाएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैंने Tiger का टेक्सचर उसके ऊपर अप्लाई कर दिया है, काफ़ी सही सा लग रहा है। इसके बाद में आप लोग को क्या करना है, जो बाउंड्री है मुझे थोड़ी सी ज़्यादा यहाँ पे बड़ी लग रही है या फिर ऊँची लग रही है तो मैंने उसको छोटा कर दिया। और इसके बाद में एनिमेशन भी हमारा काफ़ी ज़्यादा बड़ा या फिर लॉन्ग हो चुका है। तो सिंपली मुझे यहाँ पे कैमरा को क्रिएट करना होगा। तो मैंने कैमरा को क्रिएट करके उसके अंदर जंप इन कर दिया और इसके बाद में मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड में सिंपली ब्लू कलर को यहाँ पे स्काई टाइप के कलर को सिंपली चूज़ कर दिया है। और यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो यहाँ पे एनिमल है इसका एनिमेशन रेडी है। सिंपली मैंने यहाँ पे रेंडर पे गया और यहाँ पे मैंने फ्रेम रेट को 60 कर दिया और यहाँ पे जो फ्रेम्स हैं उनको मैंने 200 करके सिंपली यहाँ पे वाटरमार्क को अनलॉक किया और रेंडर पे क्लिक कर दिया। हमारे यहाँ पे फर्स्ट वीडियो रेंडर हो चुका है, जैसा कि देख सकते हो काफ़ी सही सा एनिमेशन लग रहा है। इसके बाद मैंने सेव टू गैलरी पे क्लिक किया और इसके बाद में मैंने कैमरा को थोड़ा बहुत एनिमेट करके सिंपली वीडियो रेंडर करने का सोचा। सिंपली देख सकते हो मैंने कैमरा को सिंपली कुछ इस टाइप से घुमा कर 170 फ्रेम पे मैंने इसको यहाँ पे कुछ इस टाइप से कैमरा को एनिमेट कर दिया। इसके बाद मैंने थ्री डॉट पे क्लिक किया, रेंडर पे गया और यहाँ पे सिंपली मैंने उन्हीं फ्रेम्स पे उन्हीं की फ्रेम्स पे सिंपली मैंने रेंडर कर दिया। इसके बाद मैं देख सकता हूँ मैं थोड़ा बहुत एनिमेट करके सिंपली यहाँ पे पोजीशंस वगैरह अलग अलग जो भी लाइन्स वगैरह हैं उनको मैं यहाँ पे सिंपली कैमरा की मदद से यहाँ पे एनिमेट करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और इस वीडियो को भी मैंने रेंडर कर दिया, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। स्टार्टिंग वीडियो में मैं कुछ इस टाइप से यहाँ पे करने वाला हूँ। और इसके बाद में जो भी यहाँ पे स्फेयर्स वगैरह है उन सबको भी मैंने सेम इसी तरीके से एनिमेट करके रेंडर कर दिया, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। इसके बाद में मैंने सेफ्टी गैलरी पे क्लिक कर दिया और इसके बाद में मैंने कैमरा को कर दिया डिलीट। और इसके बाद में जो हमारा यहाँ पे Tiger का कैरेक्टर है उसको बॉडी को मैंने सेलेक्ट किया और उसको सिंपली मैंने कर दिया एनिमेट और उसको यहाँ पे जो हमारा स्फेयर है उसके अंदर कर दिया। और यहाँ पे देख सकते हो एनिमेशन यहाँ पे हमारा रेडी हो चुका है। इसके बाद में मैंने न्यू कैमरा को क्रिएट किया, उसके अंदर जो भी होता है यहाँ पे कलर्स वगैरह सेलेक्ट करना वो सब मैंने सेलेक्ट कर दिया। इसके बाद में मैंने कैमरा को भी एनिमेट किया बिल्कुल उसी तरीके से जैसे कि मैंने यहाँ पे कैरेक्टर को अपने Tiger को यहाँ पे एनिमेट किया है। उसके बाद में आप लोग एनिमेशन वीडियो कुछ इस टाइप से देख सकते हो। इसके बाद में मैंने सिंपली इस वीडियो को भी रेंडर कर दिया, जैसा कि आप लोग देख सकते हो काफ़ी अच्छे से रेंडर हो चुका है। और इसके बाद में मैंने सिंपली कैमरा को इसको डिलीट किया या फिर इसको भी मूव करके मैंने कुछ इस टाइप से एंगल को चेंज कर दिया और इस वीडियो को भी मैंने सिंपली रेंडर कर दिया कुछ इस टाइप से अलग एंगल से। और इसी तरीके से आप लोग दो तीन एंगल से वीडियो रेंडर कर सकते हो। इसके बाद में मैंने क्या किया, नेक्स्ट यहाँ पे फुटेज में मैंने Tiger को थोड़ा सा यहाँ पे आगे लाया, थोड़ा सा और पीछे ले गया और उसके यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे बॉडी है Tiger का उसके अंदर मैंने टेक्सचर को हटाया और येलो कलर को यानी स्फेयर के अकॉर्डिंग मैंने कलर को यहाँ पे सिंपली सेट कर दिया। और इसके बाद में मैंने थोड़ा बहुत एनिमेट भी कर दिया। जब वो स्फेयर के दूसरी तरफ जा रहा होता है यानी स्फेयर के बाहर आ रहा होता है तो उसको मैंने एनिमेट कर दिया यहाँ पे सिंपली ये 141 फ्रेम पे। और इसके बाद में आप लोग एनिमेशन सिंपली देख सकते हो। एनिमेट करने के बाद में आप लोग को सिंपली अपने कैमरा को अच्छे से एडजस्ट करना है। इसके बाद में आप लोग को सिंपली रेंडर में जाना है, की फ्रेम्स वगैरह को आप लोग को सेलेक्ट करना है। इसके बाद में वाटरमार्क को अनलॉक करना है और सिंपली रेंडर कर देना है। रेंडर करने के बाद आप लोग का वीडियो रेडी है। इसी तरीके से मैंने एक और एंगल से सिंपली कैमरा के एंगल को चेंज करके भी सेम उसी रेंडर को मैंने कर दिया है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। और इसी तरीके से अगर आप लोग को और भी यहाँ पे कैरेक्टर्स वगैरह लाकर एनिमेट वगैरह करना है वो सब आप लोग कर सकते हो। इसके बारे में मैंने अपने फुटेज को एडिट वगैरह कर लिया, उसके अंदर साउंड इफेक्ट्स वगैरह और जो भी ऐड करना वगैरह है वो सब करने के बाद आप लोग मेरा बना हुआ फाइनल क्लिप सिंपली देख सकते हो।
तो आई होप आप लोगों को आज का वीडियो ज़रूर से पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करना, हो सकता है उनको भी इस वीडियो की ज़रूरत हो। और इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना क्योंकि मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहता हूँ अपने चैनल पे। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और हमेशा की तरह bye bye and thanks for watching.